हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam Helper में। दोस्तों, इस वीडियो में हम हिंदी की क्लास फाइव करने वाले हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे कारक। और दोस्तों, इससे पहले मैं बता दूं, हम आपके लिए KVS JSA के लिए ऑलरेडी हिंदी की फोर क्लास डाल चुके हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले वो फोर क्लास देखिए, क्योंकि हर एक क्लास जो है एक दूसरे से कनेक्टेड है। इसके, इसमें हम जो है आपका पूरा कारक पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड संबंधित प्रश्न भी करेंगे, जिससे आपका जो टॉपिक है वो अच्छी तरीके से क्लियर होने वाला है। इससे पहले दोस्तों बता दूँ, हिंदी के लिए ऑलरेडी मैं चार क्लासेस डाल चुका हूँ, जिसमें सबसे पहले हमने वर्णमाला पढ़ा था, फिर संज्ञा पढ़ा था, फिर हमने पढ़ा था लिंग, फिर हमने पढ़ा था वचन। अब हम पढ़ेंगे कारक, ठीक है। ये हो जाएंगे हमारे पांच टॉपिक। इसके बाद नेक्स्ट हर दिन आपको एक टॉपिक हमारे द्वारा दिया जाएगा। इसके अलावा बता दूं, ये हमारा टॉपिक टू था और ये हमारा पहला टॉपिक था जिसमें हमने हिंदी की वर्णमाला पढ़ा था। सेकंड टॉपिक था हमारा संज्ञा, जिसमें हमने संज्ञा पढ़ा था, और तीसरे में हमने लिंग पढ़ा था, चौथे में हमने वचन पढ़ा था, और इस वीडियो में हम कारक पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, आपके सभी डाउट के जवाब देता हूं कि मैं इतने दिनों से कहां था और वीडियो क्यों नहीं आ रही थी, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है मेरी ज्वाइनिंग थी जेएसए पोस्ट पर, तो मैं अपनी ज्वाइनिंग करने के लिए आया था और उसी चक्कर में काफ़ी सारा समय जो है मुझे लगा ज्वाइनिंग करते हुए, क्योंकि काफ़ी चीज़ें होती हैं जो समय के साथ जो है आपको करना पड़ती हैं, बिजी हो जाते हैं आप, क्योंकि अभी मैं बहुत दूर है, मेरी पोस्टिंग हुई है लगभग, ठीक है, दो हज़ार से भी ऊपर किलोमीटर, तो थोड़ा सेटल होने में समय लगता है, इसलिए थोड़ा सा शेड्यूल बिगड़ गया था, इसलिए वीडियो नहीं बना पा रहा था। बट आपसे आज से आपको जो है डेली आपकी हिंदी की क्लासेस मिलेंगी मेरे द्वारा, जीके की और कंप्यूटर की क्लासेस आपको अब से डेली मिला करेंगे, ठीक है। तो अब आज से आपकी क्लासेस कंटिन्यू हो चुकी हैं, ठीक है, आपको मैं बता दूँ। और दोस्तों इसकी जो पीडीएफ्स वगैरह है, हमारे टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है The Exam Helper, इसको नीचे लिंक है उससे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर आप इसे सर्च मारेंगे तो वहाँ से भी आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर कोई भी अपडेट वगैरह आती है तो मैं यहाँ पर सबसे पहले दे दूँ, अगर वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो। और ये हमारा चैनल है The Exam Helper, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। और ये KVS JSA के लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, कोई भी KVS से रिलेटेड जो मेरा वीडियो आएगा वो इस प्लेलिस्ट में मिलेगा आपको, तो इस प्लेलिस्ट को आप जो है फॉलो कर लीजिए, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपने सर का इंटरव्यू नहीं देखा है KVS जो जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट है जेएसए का, तो ये इंटरव्यू देख लीजिए, सारे आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्वार्टर वगैरह, सैलरी वगैरह, होम वगैरह। और मेरे द्वारा भी आपको जो है वीडियो दिया जाएगा कि एनवीएस में किस तरीके का क्वार्टर मिलता है, सैलरी क्या होती है और किस तरीके से मेरी ज्वाइनिंग हुई, मैं क्या वर्क करता हूँ ऑफिस में, सब कुछ आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। आपको इस फोटो से तो कुछ अंदाजा लग ही रहा होगा, ठीक है। चलिए तो सब कुछ आपको दिखाऊंगा, तो बने रहिएगा चैनल पर। और इसके अलावा हम प्रीवियस ईयर के पेपर भी कर चुके हैं, जिसमें उन्नीस फरवरी दो हज़ार अठारह फर्स्ट दो हज़ार अट्ठारह का शिफ्ट फर्स्ट का पेपर हमने किया था, और ये किया था हमने शिफ्ट थर्ड का। इसके अलावा तीन पेपर और हैं मेरे पास, वो भी आपको जल्द ही मिल जाएंगे, एक से आ, हर दिन एक पेपर मिल जाएगा। आज हो सकेगा तो बनाने की कोशिश करूंगा, नहीं तो आपको एक दो दिन में ये सारे मैं पेपर कंप्लीट कर दूंगा। टोटल पाँच पेपर हैं, ठीक है।
ये सारे वीडियो देख लेना 45 days study plan, best books, teachers क्या हो सकते हैं, डिटेल सिलेबस क्या था, प्रीवियस ईयर का टॉप क्या रही थी, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देगा। तो चलिए आज की दोस्तों हम क्लास स्टार्ट कर लेते हैं, जिसका जो टॉपिक है हमारा वो रहने वाला है क्या, कारक। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको शब्द विकार पढ़ाया था, जिसमें हम संज्ञा पढ़ चुके थे, संज्ञा के विकार क्या होते हैं, और संज्ञा शब्द जो होता है विकारी होती है, विकार तीन कारणों से होता है, लिंग, वचन, ये हम पढ़ चुके हैं, और तीसरा होता है कारक। तो कारक आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं, इसलिए बोल रहा हूँ जो आपकी क्लासेस हैं वो लिंकिंग है, तो इससे पहले कि अगर आपने क्लासेस नहीं देखी तो उनको देखिए, तभी आपको ये टॉपिक जो है वो अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि आगे इसके जो बाद टॉपिक आएंगे सर्वनाम और क्रिया, वो भी इससे कहीं ना कहीं कनेक्टेड होंगे। तो आपको ये सारी क्लासेस देखना है, क्योंकि मैं लिंक वाइज जो है आपकी क्लासेस करा रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो कारक, कारक क्या होता है, तो यहाँ पर कारक की डेफिनेशन दे रखी है। कारक का अर्थ होता है क्रिया को करने वाला, अर्थात जो क्रिया करता है हम उसे ही कारक कहते हैं। जैसे कि मैंने पानी पिया, तो मैंने मैंने क्या किया, मैंने पानी पिया, तो मैंने यहाँ पर पानी पीने की जो है वो क्रिया की। ठीक है, मैं जो है मैं बाजार गया, तो मेरे द्वारा क्या है, बाजार जाया गया, यानी कि मैंने क्या किया, बाजार जाने की क्रिया की। तो यही इसका मीनिंग होता है कारक का, कि कारक का अर्थ होता है क्रिया को करने वाला, यानी कि जिसके द्वारा क्रिया की जाती है उसे हम कारक कहते हैं। आपने अपना होमवर्क किया, तो होमवर्क किसके द्वारा किया गया, आपके द्वारा किया गया। ठीक है, तो इसे ही हम क्या बोलेंगे, कारक बोलते हैं। ठीक है, तो कारक का क्या अर्थ होता है, क्रिया को करने वाला। अब इसकी ढंग से हम डेफिनेशन देख लेते हैं क्या होती है। ठीक है, ये तो इसका अर्थ होता है, कारक का अर्थ क्या होता है, क्रिया को करने वाला। अब इसकी परिभाषा होती है वो क्या होती है देख लेते हैं। तो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का क्रिया से संबंध बताने वाले शब्दों को हम कारक कहते हैं। तो क्या समझे, संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का क्रिया से संबंध बताने वाले शब्दों को कारक कहते हैं। संज्ञा ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ क्या होती है, सर्वनाम भी मैंने उसमें बता दिया था कि सर्वनाम क्या होते हैं। ठीक है, तो संज्ञा और सर्वनाम शब्द जो होते हैं उनका क्रिया से संबंध बताने वाले जो शब्द होते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, कारक कहते हैं। अर्थात अर्थात संज्ञा या सर्वनाम की क्रिया के साथ भूमिका निश्चित करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, कारक कहलाते हैं। ठीक है, समझ गए। और हिंदी में जो कारक होते हैं वो कितने, आठ प्रकार के होते हैं। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए हिंदी में जो कारक है वो कितने प्रकार के होते हैं, तो आठ प्रकार के कारक होते हैं। ठीक है, प्राय इन कारकों के जो चिन्ह है वो साथ लगते हैं। ठीक है, जो कारक होते हैं इनके एक पर्टिकुलर चिन्ह होते हैं जो इनके साथ लगते हैं। ठीक है, तो प्राय क्या होते हैं, इन कारकों के जो चिन्ह होते हैं इनके साथ लगते हैं। इन चिन्हों को क्या कहते हैं हम, प्रसर्ग या विभक्ति कहते हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कारक के साथ जो चिन्ह चिन्ह लगाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो उन्हें हम प्रसर्ग या विभक्ति कहते हैं। ठीक है, इसकी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम पर दे दूंगा तो वहां मिल जाएगा। ठीक है, संज्ञा शब्दों के साथ विभक्तियां अलग से लगती हैं। जो संज्ञा शब्द होते हैं ना, संज्ञा वाले शब्द, संज्ञा क्या होती है, किसी का भी नाम है, व्यक्ति है, वस्तु, स्थान, उसी को हम संज्ञा कहते हैं। तो संज्ञा शब्दों के साथ जो विभक्तियां होती हैं ना, वो क्या होती हैं, वो अलग से लगती हैं। जैसे कि रानी को, तो रानी क्या है, संज्ञा है, और को क्या है, को यहाँ पर विभक्ति है, इसे हम प्रसर्ग या विभक्ति कहते हैं। जैसे मोहन को, को यहाँ पर क्या है, विभक्ति, संज्ञा, मोहन क्या है, सर्वनाम।
फुटबॉल के लिए, तो फुटबॉल तो यहाँ पर संज्ञा है, वस्तु है, और के लिए क्या हो जाएगा, के लिए हो जाएगा प्रसर्ग या विभक्ति। दुकान तो ये संज्ञा हो जाएगी, और पर, पर क्या हो जाएगी हमारी प्रसर्ग और विभक्ति हो जाएगी, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो हिंदी में आठ प्रकार के कारक होते हैं। प्राय इन कारकों के जो चिन्ह है वो साथ लगते हैं। इन चिन्हों को प्रसर्ग या विभक्ति कहा जाता है, ठीक है। इन चिन्हों को क्या कहते हैं, प्रसर्ग विभक्ति कहते हैं। संज्ञा शब्दों के साथ जो विभक्तियां हैं वो अलग से प्रयुक्त होती हैं, जैसे रानी को, मोहन को, फुटबॉल के लिए, दुकान पर, ठीक है। जबकि जो आपके सर्वनाम शब्द होते हैं, सर्वनाम जो शब्द, इनके साथ जो विभक्तियां लगाती हैं वो मिलकर संयुक्त रूप से लिखी होती हैं। जैसे मैं ने, तो मैं क्या होता है, मैं सर्वनाम होता है, और ने क्या हो गया, ने, ने वैसे अलग होता है, ने क्या होता है, प्रसर्ग विभक्ति, इसी को हम कारक कहते हैं। कारक की जो पहचान की जाती है वो प्रसर्ग विभक्ति के द्वारा की जाती है, जो इसका मतलब बताती है कि कौन सा कारक है, ठीक है। तो ने क्या है यहाँ पर, कारक, कारक को बताने वाली विभक्ति है, ठीक है। तो जबकि देखिए मैं दोबारा से आपको बताता हूँ तो आपको अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। चलिए, तो कारक क्या होता है, कारक का अर्थ है क्रिया को करने वाला, ठीक है। कारक क्या कहता है, क्रिया को करने वाला। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का क्रिया से संबंध बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, कारक कहलाते हैं। अर्थात संज्ञा या सर्वनाम की क्रिया के साथ भूमिका निश्चित करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, कारक कहलाते हैं। किसके साथ, संज्ञा या सर्वनाम के साथ जो क्रिया की भूमिका निश्चित कर दे वही क्या कहलाएंगे, कारक कहलाएंगे, ठीक है। कारक क्या होते हैं बेसिकली, हिंदी में आठ प्रकार के कारक होते हैं। प्राय इन कारकों के चिन्ह, इनके कुछ चिन्ह होते हैं वो इनके साथ लगते हैं। इन चिन्हों को क्या कहते हैं, प्रसर्ग या विभक्ति कहते हैं, ठीक है। संज्ञा शब्दों के साथ विभक्तियां अलग से लगती हैं, जैसे रानी को, मोहन को, फुटबॉल के लिए, दुकान पर, ठीक है। जबकि जो सर्वनाम आपके शब्द होते हैं, मैं, तुम्हें, पर, इनको, उनको, है ना, तो सर्वनाम शब्दों के साथ जो विभक्तियां वो मिलाकर संयुक्त रूप से लिखती हैं, ठीक है। जैसे कि हम देखते हैं यहाँ देखिए, मैं ने, तो मैं क्या है, एक सर्वनाम है, ने उसके साथ क्या हुई, विभक्ति लग गई, ठीक है। चलिए, इस को, इस क्या है, सर्वनाम, और हम, हम क्या है, सर्वनाम, से क्या हो गई, विभक्ति हो गई, ठीक है। तो मैंने इसको हमसे, ये क्या हुई, ये संयुक्त रूप से मिलकर लगी है। अब यहाँ पर देखो रानी को ये अलग से लगी थी, ठीक है, तो संज्ञा के साथ अलग से लगेगी, सर्वनाम के साथ जो है संयुक्त रूप से लगेगी, ठीक है। इसके बाद देखिए संबोधन के चिन्ह प्रारंभ में लगते हैं। कोई भी संबोधन लगाते हैं ना कि हे राम हम पर कृपा करो, हे राम, तो हे क्या हो जाएगी, यहाँ पर विभक्ति हो जाएगी, ठीक है। अभी आपको पता चलेगा। शेष सभी विभक्ति जो है बाद में प्रयुक्त होती है, केवल जो संबोधन के लिए प्रयुक्त की जाती है ना वो प्रारंभ में लगेंगी, और जो शेष विभक्ति होंगी वो क्या लगती हैं, बाद में आपकी लगती है। चलिए अब यहाँ पर देखिए कारक लिखा हुआ है कि कौन सा कारक है, वो क्या कार्य रहता है कारक का, उस कारक, कारक का क्या कार्य होगा, ठीक है, और उसकी जो विभक्ति है किस आ, की इस कारक के साथ कौन सी विभक्ति लगी हुई है, इससे आप पहचान लेंगे, क्योंकि विभक्ति के माध्यम से ही, विभक्ति क्या होती है, एक चिन्ह होता है, तो विभक्ति के माध्यम से ही आप पता लगा सकेंगे कि ये कौन सा कारक है, ठीक है। और यहाँ पर उसका उदाहरण दे रखा है हमने, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले जो कारक है, कितने कारक बताए थे मैंने, आठ बताए थे, ठीक है। और कारक क्या होता है, क्रिया को करने वाला, तो ये कार्य क्या करेगा वो हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा कारक है कर्ता कारक। कर्ता कारक क्या होता है, क्रिया को जो करता है वो होता है कर्ता कारक, यानी कि क्रिया को करने वाला। क्रिया को कौन करेंगे, आप करेंगे, मैं करूंगा, है ना, इसी हम ही लोग करेंगे ना, या तो आप करेंगे मैं करूंगा, या वो करेगा सामने वाला, जो भी होगा, ठीक है। तो कर्ता कारक यानी कि क्रिया को करने वाला।
इसकी जो विभक्ति होती है वो होती है ने या शून्य विभक्ति। या तो शून्य का मतलब होता है कोई भी उसके साथ विभक्ति नहीं लगी होगी। विभक्ति बेसिकली ने, को, से, ठीक है, ये क्या है विभक्ति है, के लिए, है ना, के लिए, का, की, है ना, री, ये सारी विभक्ति होती है जो चिन्ह साथ में लगते हैं, ठीक है। I hope आप समझ गए हो, ठीक है। तो कारक क्या है, पहला है कर्ता कारक। कर्ता कारक क्या होता है, क्रिया को करने वाला, ठीक है। विभक्ति कौन सी होती है इसकी, एक तो ने विभक्ति होती है, एक होती है शून्य विभक्ति। अब ने से क्या उतारा पड़ेगा, जैसे राम, राम ने पत्र लिखा, तो अब अब ये मान के चलिए राम नहीं, यहाँ पर ने हटा दूं मैं, ये हटा दूं, तो अब आप इसे पढ़िए, राम पत्र लिखा, कुछ मतलब निकल रहा है इसका, कोई संबंध मिल रहा है? राम क्या है, संज्ञा है, और ये क्या है, ये ये क्या है, अदर पार्ट है उसका। तो राम पत्र लिखा, कोई सेंस बनना है, राम पत्र लिखा बेकार लग रहा है ना। अब यहीं पे हम क्या लगा देंगे, इसमें विभक्ति लगा देंगे, राम ने पत्र लिखा। तो जो पत्र लिखने का कार्य किया गया था वो किसके द्वारा किया गया, राम के द्वारा। तो ने क्या हुई, विभक्ति हो गई। अब ने से क्या पता चला हमने कि जो पत्र लिखा गया वो राम के द्वारा लिखा गया है, यानी कि क्रिया को करने वाला। तो क्रिया किसके द्वारा की गई, राम के द्वारा। विभक्ति क्या थी, ने। राम ने क्या किया, पत्र लिखा। तो इस तरीके से आपको निकालना है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा राम ने पत्र लिखा में कौन सा कारक है, तो आप कैसे पहचानेंगे, इसमें आया ने। तो आपने देखा कि जो कार्य क्रिया की जा रही है वो है पत्र लिखने की, किसके द्वारा, राम के द्वारा। विभक्ति कौन सी, ने। ने विभक्ति आएगी तो क्या आएगा, कर्ता कारक। और चार ऑप्शन होंगे, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक। तो आपको क्या लगाना है, कर्ता कारक, ठीक है, इस तरीके से। या फिर क्या होगी, शून्य विभक्ति। शून्य कैसे होगी, देखिए राम पढ़ता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, राम पढ़ता है, तो जो पढ़ने, पढ़ना क्या है, क्रिया। तो पढ़ने का जो कार्य है वो किसके द्वारा किया जा रहा है, राम के द्वारा। तो सिंपल है, राम के द्वारा पढ़ने का कार्य किया जा रहा है, यानी कि एक अकेला व्यक्ति है उसके द्वारा कोई कार्य किया जा रहा है, यानी कि क्या हो जाएगा, ये भी आपका कर्ता कारक हो जाएगा, यानी कि क्रिया को करने वाला, ठीक है। तो आप होप आप समझ गए होंगे, कर्ता कारक इसका अर्थ होता है क्रिया को करने वाला। विभक्ति इसमें ने लगती है, शून्य लगती है। ने के साथ देखें तो राम ने पत्र लिखा, ठीक है, शून्य के साथ राम पढ़ता है, इसमें कोई भी विभक्ति नहीं है, इसमें केवल संज्ञा है और क्रिया है, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए अगला है कर्म कारक। कर्म कारक क्या होता है, जिस पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़े, जिस पर क्रिया का फल, प्रभाव या फल पड़े। अब देखिए, जैसे देखिए इसमें जो विभक्ति लगती है वो लगती है को, को लगेगी या शून्य, को लगेगी तो कैसे लगेगी देखते हैं। तो राम ने बालक को मारा, ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर दो विभक्ति हैं। सबसे पहले तो राम ने, ने में क्या था, कर्ता कारक, तो राम कौन हो गया, कर्ता कारक, यानी कि राम के द्वारा कोई कार्य किया गया है ना। और बालक को मारा, तो को हमने पढ़ी थी को विभक्ति, तो किसको मारा, बालक को क्या करा, मारा, मारा होगा क्रिया, बालक क्या हो गया यहाँ पर सर्वनाम हो गया, ठीक है, वो संज्ञा हो गई आपकी, ठीक है। तो बालक को मारा तो क्या होगा, कर्म कारक। कर्म कारक क्या होता है, जिस पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़े। तो मारने का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, बालक पर, तो बालक क्या हो गया यहाँ पर, कर्म कारक। तो I hope आप समझ होंगे कि जो कर्म कारक है वो कौन है, वो है आपका बालक। राम कौन है, कर्ता कारक, क्योंकि राम ने कार्य किया, इसका प्रभाव किस पर पड़ा, बच्चे पर पड़ा। और कौन सा कार्य किया, मारने का, तो मारना तो हो गई क्रिया, ये दोनों संज्ञा, ये क्या हो गई, ने विभक्ति हो गई, तो ये कर, कर्ता कारक, और को विभक्ति हो गई बालक के लिए, तो ये हो गया कर्म कारक, ठीक है। इसी तरीके से आपकी।
शून्य विभक्ति देखिए इसमें कैसे लगती है, तो कर्म शून्य विभक्ति में देखिए राम ने पक्षी देखा, तो जो पक्षी को देखने का काम किया गया वो किसके द्वारा, राम के द्वारा किया गया, तो राम ने पक्षी देखा, ठीक है, राम ने क्या करा, पक्षी देखा, पक्षी पर इसका प्रभाव पड़ा देखने का, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है राम ने पक्षी देखा, तो ये कर्म कारक हो गया क्योंकि पक्षी पर जो है प्रभाव पड़ रहा था। अब अब आप कहोगे कि यहाँ पर भी शून्य थी तो राम पढ़ता है, तो राम तो अपने लिए ही पढ़ रहा है ना, अब इसका राम का पढ़ने का जो प्रभाव वो केवल राम पर पड़ रहा है, बट राम ने देखा, क्या क्या देखा, पक्षी, तो पक्षी पर प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे, ठीक है। कर्ता कारक यानी कि क्रिया को करने वाला, कर्म कारक जिस पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़े, यानी कि आपके द्वारा कोई कार्य किया गया तो आप कर्ता हो गए, आपके आपने कोई कार्य किया उसका प्रभाव आपके दोस्त पर पड़ा या किसी और पर पड़ा तो वो हो गया कर्म कारक, ठीक है। विभक्तियां आपको याद रखनी है, इसी से आप पहचान पाएंगे। चलिए अगला देखिए कर्ण कारक। कर्ण कारक क्या होता है, जिससे क्रिया की जाए या क्रिया करने का साधन, यानी कि जब आप फल काटेंगे तो किसी चाकू से काटेंगे ना, समझ गए, चाकू से काटेंगे या कोई भी और अदर जो है बोलेंगे उपकरण तो उससे काटेंगे, तो वही होता है कर्ण कारक, यानी कि जिससे क्रिया की जाए या क्रिया करने का साधन, ठीक है। इसमें विभक्ति क्या होती है, तो से होती है या के द्वारा, यानी कि आपने सेब को काटा चाकू के द्वारा, तो चाकू के द्वारा, के द्वारा जैसे ही आपको दिखेगा तो आप पहचान जाएंगे कि के द्वारा यानी कि किसी के द्वारा कोई कार्य किया गया तो वो क्या हो जाएगा, कर्ण कारक, ठीक है, इस तरीके से। या सेब, तो आपने चाकू से सेब काटा तो सेब को किससे काटा गया, चाकू से, चाकू से काटा गया, यानी कि कर्ण कारक, वो क्या हो जाएगा, क्रिया करने का साधन, ठीक है। चलिए, तो कर्ण कारक जिससे क्रिया की जाए या क्रिया करने का साधन, विभक्ति क्या होगी, से या के द्वारा। राम ने बाण से रावण को मारा। अब देखिए इसमें तीन तीन विभक्तियां लग गई, तीन तीन इसमें आपके कारक आ गए, कौन कौन से मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले तो राम ने बाण से रावण को मारा, तो मारा कौन गया, रावण, ठीक है। अब किसने मारा, राम ने, तो राम क्या हो गया, कर्ता हो गया, कर्ता कारक हो गया, विभक्ति हुई ने। किसको मारा, रावण को, तो प्रभाव किस पर पड़ा, रावण पर, तो रावण क्या हो गया, कर्म कारक, है ना, यानी को को विभक्ति हुई इसकी, है ना, इसकी ने हो गई। और क्या बोल रहा है वो, मारा, किससे मारा, बाण से मारा, बाण से, से विभक्ति आ गई, और बाण क्या हो गया, बाण से मारा, यानी कि कोई साधन हो गया। जैसे हमने सेब से चाकू काटा, उसी तरीके से भगवान राम ने बाण से रावण को मारा। तो आप समझ गए होंगे I think, ठीक है, कि कोई भी क्रिया करने का जो साधन होगा उसे ही हम क्या बोलेंगे, कर्ण कारक। तो आपसे इसमें पूछेगा कि बताइए जो बाण से लिखा हुआ है ये कौन सा कारक है, तो आप हाल बता देंगे कर्ण कारक, क्योंकि क्रिया करने का साधन है। ये आपसे पूछेगा रावण को मारा, इसमें जो को है ये कौन सा कारक है, तो आप बताएंगे कर्म कारक, क्योंकि राम ने क्रिया की थी, इसका प्रभाव किस पर पड़ा, राम पर पड़ा, ठीक है, समझ गए आप।
चलिए अगला है संप्रदान, अगला है के द्वारा। इसमें दूसरी विभक्ति होती है के द्वारा, यानी कि राम के द्वारा रावण मारा गया। तो यहाँ पर देखिए राम कौन हो गए, कर्ता कारक, क्योंकि इन्होंने क्रिया की, किस पर प्रभाव पड़ा, रावण पर पड़ा, और के द्वारा, तो राम भी तो एक साधन हुए ना, साधन तो कुछ भी हो सकता है, कोई इंसान हो सकता है, कोई उपकरण हो सकता है, तो राम के द्वारा रावण मारा गया, ठीक है। तो राम जी क्या बने यहाँ पर, साधन बन गए, और रावण क्या बन गया, कर्म कारक बन गया। तो राम के द्वारा, के द्वारा क्या हो जाएगा इसमें, कर्ण कारक, ठीक है। तो राम के द्वारा रावण मारा गया, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए तो मैं एक बार संप्रदान बताता हूँ आपको। संप्रदान कारक, तो संप्रदान का अर्थ का अर्थ होता है जिसके लिए क्रिया की जाए, ठीक है, जिसके लिए क्रिया की जाती है। चलिए इसकी विभक्ति देखते हैं, को होती है या के लिए। को जैसे गरीब को दान दो, तो संप्रदान का मतलब होता है के लिए, जिसके लिए क्रिया की जाए, यानी कि आपने जो है अपने परिवार वालों के लिए कुछ किया, आपने अपने माता पिता के लिए जॉब ली, तो आपने जॉब ली किसके लिए, माता पिता के लिए, तो यहाँ पर आपने किसी के लिए कुछ किया तो वो क्या होगा, संप्रदान कारक। इसमें विभक्ति क्या लगती है, को। आपने अपने माता पिता को जो है अपनी जॉब लेकर सम्मान दिलाया, ठीक है, इस तरीके से, को या के लिए, ठीक है। चलिए अब देखिए को विभक्ति लगेगी तो क्या होगा, गरीब को दान दो, तो यहाँ पर क्या दिया गया, दान दिया गया है, किसको, गरीब को दान दो। तो यहाँ पर गरीब के लिए कोई कार्य किया गया ना, तो जिसके लिए क्रिया की जाए, किसके लिए, गरीब के लिए क्रिया की गई, गरीब को दान दो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, संप्रदान कारक हो जाएगा। इसके अलावा के लिए अध्यापक ने बच्चों के लिए पुस्तक लिखी, ठीक है, तो जो बच्चों के लिए क्या लिखी, पुस्तक लिखी, किसने, अध्यापक ने, तो के लिए क्या हो जाएगा यहाँ पर, संप्रदान कारक हो जाएगा। आपसे पूछेगा कि निम्नलिखित वाक्य में के लिए जो है ये कौन सा कारक है, तो संप्रदान कारक, क्योंकि अध्यापक जो थे, अध्यापक ने, ये तो हो गया कर्ता कारक, बच्चों के लिए पुस्तक लिखी, जिसके लिए क्रिया की जाए, किसकी, तो क्रिया किसके लिए की गई, पुस्तक के लिए, बच्चों के लिए की गई, क्या करी गई, पुस्तक लिखी गई, ठीक है, किसके द्वारा, अध्यापक के द्वारा। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कर्ता कारक यानी कि क्रिया को करने वाला, इसमें व्यक्ति लगती है ने या शून्य। आप इस वीडियो को दो तीन बार देखेंगे तो आपको अच्छी समझ में आएगा, ठीक है। जैसे राम ने पत्र लिखा तो राम अकेला व्यक्ति है, उसके द्वारा पत्र को लिखा गया, तो सिंपल कर्ता कारक, राम पढ़ता है, शून्य विभक्ति हो जाएगी। कर्म कारक जिस पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़े, यानी कि विभक्ति होगी को या शून्य। राम ने बालक को मारा, राम ने पक्षी देखा। करण कारक जिससे क्रिया की जाए या जो क्रिया करने का साधन होता है, यानी कि से या के द्वारा विभक्ति, यानी राम ने बाण से रावण को मारा तो बाण से क्या हो जाएगा, कर्ण कारक, ठीक है, या के द्वारा, तो राम के द्वारा रावण मारा गया, ठीक है। संप्रदान कारक जिसके लिए क्रिया की जाए, जैसे को और के लिए, गरीब को दान दो तो दान किसको दिया, गरीब को, तो किसी के लिए कुछ किया गया ना। अध्यापक ने बच्चों के लिए पुस्तक लिखी तो के लिए, ठीक है, इस तरीके से।
चलिए अगला देखते हैं, अपादान कारक। अपादान का मतलब होता है जिससे पृथकता या अलगाव का अलगाव के भाव का बोध हो, यानी कि कोई चीज़ अलग हो रही हो किसी से, तो उसे ही हम बोलते हैं अपादान कारक। जैसे इसकी विभक्ति होती है से, ठीक है, से आएगा। अब देखिए यहाँ पर आप कंफ्यूज हो सकते हैं, इसमें भी से है और आपका जो कर्ण कारक है इसमें भी से है, बट यहाँ पर ये क्या हुआ, क्रिया करने का साधन होगा। क्या हुआ, किसी चीज़ से कुछ कार्य किया जा रहा होगा, बट यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर अलगाव का बोध होगा, यानी कि किसी से कोई चीज़ अलग हो रही होगी। जैसे पेड़ से पत्ता गिरा, तो आप देख सकते हैं जो पेड़ था उससे क्या हुआ, पत्ता गिरा, यानी कि वो पत्ता अलग हो गया, तो यहाँ पर अलगाव का बोध हो रहा है, ठीक है। तो आपको चिन्ह तो ध्यान रखना ही है, साथ ही साथ उसका मतलब भी आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा टाइम लेकर आपको पढ़ा रहा हूँ कि जब आपको आपको जो है ये अच्छे से रट जाए, ठीक है, समझ गए। तो अपादान का मतलब क्या होता है, जिससे पृथकता या अलगाव का भाव का बोध हो। तो सॉरी, इससे क्या हुआ, से विभक्ति होती है, जैसे पेड़ से पत्ता गिरा, मोहन छत से कूद गया, तो मोहन पहले छत पर खड़ा था, अब कूद के नीचे नीचे गिर गया है, उसकी टांग टूट चुकी है, तो मोहन क्या छत से क्या हो गया, अलग हो गया, समझ गए आप। तो इस तरीके से। चलिए अगला देखते हैं, संबंध कारक। तो संबंध का मतलब तो पता ही है, एक दूसरे से किसी का संबंध बताना, ठीक है। तो एक संज्ञा या सर्वनाम का दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से संबंध बताने वाले जो शब्द होते हैं उन्हें ही हम संबंध कारक कहते हैं। जैसे इसकी जो विभक्ति होगी वो होगी का, की, के, रा, री, रे। जैसे सुरभि का पति आया, तो किसका पति आया, तो सुरभि का पति आया, तो पति का संबंध किससे है, सुरभि से, ठीक है, तो का आ गया। वायुयान की गति तेज है, तो किसकी गति तेज है, वायुयान की गति तेज है, ठीक है। भारतेंदु के नाटक श्रेष्ठ हैं, तो किसके नाटक श्रेष्ठ हैं, भारतेंदु के, ठीक है। हमारा बेटा आ गया, ठीक है, तो हमारा क्या है, सर्वनाम है, बेटा आ गया, तो किसका, हमारा बेटा आ गया, ठीक है। रा आ गया इसमें, हमारा, हमारी बेटी आई है, मेरे पिताजी आए हैं, मे रे, मे क्या हो गया सर्वनाम, रे क्या हो गया संबंध, विभक्ति हो गई जो कि संबंध कारक, तो मे रे पिताजी आए हैं, ठीक है। पिताजी क्या हो गई संज्ञा सर्वनाम, मैं क्या हो गया सर्वनाम, पिताजी हो गए संज्ञा, और यहाँ पर रे हो गई विभक्ति, और इसका मतलब हो गया संबंध कारक। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है अधिकरण कारक। अधिकरण का मतलब होता है क्रिया करने के स्थान या समय को बताने वाला, यानी कि क्रिया करने का स्थान या समय को बताने वाला। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इससे क्या होता है दोस्तों, क्रिया करने का स्थान पता चलता है, समय पता चलता है, यानी कि कहाँ पर क्रिया की गई, किस समय क्रिया की गई, ये चीज़ें आपको अधिकरण कारक से पता चलती हैं। इसके लिए विभक्ति यूज होती है मैं और पर। जैसे टोकरी में फल रखे हैं, तो जो फल है वो कहाँ रखे हैं, में रखे हैं, टोकरी में। टोकरी क्या है, एक स्थान है, तो क्या हो जाएगा, क्रिया करने के स्थान को बताने वाला क्या होता है, अधिकरण कारक, यानी कि टोकरी में फल रखे हैं। पर चिड़िया पेड़ पर बैठी है, तो चिड़िया कहाँ पर बैठी है, स्थान बता रहा है ना वो, तो चिड़िया पेड़ पर बैठी है, तो पर क्या हो गई, विभक्ति हो गई, और पर की वजह से ही क्या हो गया, अधिकरण कारक हो गया।
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, संबोधन कारक। संबोधन यानी कि किसी को पुकारना, संबोधन का मतलब होता है पुकारना, बुलाना किसी को, ठीक है, पुकारना या बुलाना। तो संबोधन कारक क्या होता है, जिससे संज्ञा को बुलाया या पुकारा जाता है, सिंपल सी बात है। अब देखते हैं, हे, अरे, अजी, ओ, ये क्या हो जाएंगी, इसकी विभक्ति हो जाएंगी। जैसे हे राम हम पर कृपा करो, तो आप क्या कर रहे हो, राम को पुकार रहे हो, हे राम हम पर कृपा करो, हमारी मदद करो, हमारी जॉब लगवाइए। भाई राम जॉब नहीं लगवाएंगे, आपको अपनी जॉब लेना होगी, आपको मेहनत करना होगी, ठीक है। राम तो बस एक आपको मार्ग दिखा सकते हैं, ठीक है, समझ गए। अरे भाई अब हमारी भी सुनो, तो क्या हो रहा है, अरे भाई अब हमारी भी सुनो। मैंने बताया था आपको, ऊपर पढ़ाया था, तो देखिए कि जो यहाँ पर लिखा था, देखिए ये वाला संबोधन के जो चिन्ह है वो प्रारंभ में लगते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, संबोधन के चिन्ह इसलिए प्रारंभ में आ रहे हैं, ठीक है। जो हे, अरे, अजी है ना, ये इसलिए प्रारंभ में आ रहे हैं क्योंकि संबोधन है कि हे राम, आप क्या कर रहे हो, राम को पुकार रहे हो। अरे भाई, अजी रूठ कर अब कहाँ जाओगे, ठीक है, इस तरीके से। आ, ओ भाई सुन ले यार, है ना, तो क्या करो, आप पुकार रहे हो, संबोधन, किसी को बुला रहे हो या पुकार रहे हो, ठीक है। और ये स्टार्टिंग में लगते हैं, ध्यान रखना। तो ये हो गए आपके कितने, आठ कारक, हमने आठ कारक पढ़ाए थे ना, तो आठ कारक हो गए। चलिए अब हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन कर लेते हैं। उससे पहले एक वाक्य बताऊंगा और उस वाक्य के द्वारा आपके चार से पांच जो है इसी वाक्य को आप रट ले देंगे, रट लेंगे तो चार से पांच जो आपके कारक हैं वो इसी में कंप्लीट हो जाएंगे। जैसे जो वाक्य है आपका वो ये है, राम ने रावण को बाण से सीता के लिए लंका में मारा। अब देखिए इसमें कैसे कैसे क्लियर होंगे। तो राम ने, तो क्रिया किसने की, राम ने, तो ये क्या हो गया, कर्ता कारक, ने क्या हो गई, विभक्ति। रावण को प्रभाव किस पर पड़ा, रावण पर, तो रावण क्या हो गया, कर्म कारक। रा, रावण को मारा ना बाण से, बाण से यानी कि किसी चीज से क्रिया की, यानी कि कर्ण कारक, समझ गए। और इसके बाद है सीता के लिए, सीता के लिए यानी कि संप्रदान, किसी के लिए कोई कार्य की जाए, संप्रदान कारक। लंका में स्थान बता रहा है, स्थान अभी हमने पढ़ा था अधिकरण कारक, मारा, मारा तो क्रिया हो जाएगी, ठीक है, सिंपल है। तो इस एक वाक्य को लेकर आप जो है अपने पांच जो है जो आपके कारक है वो कंप्लीट कर सकते हो। इस वाक्य को रट लेना कि राम ने रावण को बाण से सीता के लिए लंका मारा, राम ने रावण को बाण से सीता के लिए लंका में मारा, राम ने मारा यानी कि कर्ता कारक, इसके द्वारा क्रिया की गई, रावण को मारा तो उस पर प्रभाव पड़ा यानी कि कर्म कारक, बाण से मारा क्रिया करने का साधन यानी कि कर्ण कारक, सीता के लिए किसी के लिए, किसके लिए मारा, सीता के लिए मारा यानी कि संप्रदान कारक, है ना। कहाँ मारा, स्थान बता दिया, लंका में मारा यानी कि अधिकरण कारक। तो आपको ऐसा एक सेंटेंस देगा, अब जब आपको एग्जांपल आएगा, सेंटेंस देगा, उसमें पूछेगा बताइए इसमें जो के लिए है ये कौन सा कारक है, तो आप, आप देखेंगे पूरा पढ़ेंगे, राम ने रावण को बाण से सीता के लिए, किसी के लिए कोई कार्य किए गए यानी कि संप्रदान कारक। तो इस तरीके से आपको आंसर देना होगा, ठीक है। तो इस चीज को आप जो है नोट कर लीजिएगा, बहुत अच्छा उदाहरण है ये, एक वहां से आप एक प्रकार से आप इसको ट्रिक मान सकते हैं, ठीक है। चलिए ये दोस्तों मेरे नोट्स बहुत शानदार नोट्स हैं, इन्हीं के द्वारा पढ़कर मैंने जो है ये अपनी जे एस ए की जो है जॉब ली है। चलिए महत्वपूर्ण उदाहरण हम कुछ देख लेते हैं। जैसे गांधी जी ने सत्य और अहिंसा की शिक्षा दी, इसी तरीके से आपको ऑप्शन आएगा, क्वेश्चन आएगा और यहाँ वर्ड हाईलाइट होगा ने, तो बताइए ने इसमें कौन सा कारक है। तो गांधी जी ने सत्य और अहिंसा की क्या दी, शिक्षा दी। तो गांधी जी, गांधी जी क्या कर रहे हैं, कोई कार्य कर रहे हैं और ने विभक्ति आती है कर्ता कारक में, ठीक है। तो गांधी जी के द्वारा क्या किया जा रहा है, कार्य किया जा रहा है। अगला है तुलसी ने रामचरितमानस की रचना की। तो यहाँ पर रामचरितमानस की रचना की गई किसके द्वारा, तुलसी के द्वारा। तो तुलसी ने, ने क्या हो गई, कर्ता कारक, क्योंकि एक ही कार्य किया जा रहा है। अब देखिए शिकारी शेर को देखता है, तो शिकारी देखता है किसको, शेर को। तो को क्या है, तो भाई शिकारी देख रहा है, शिकारी तो हो गया कर्ता, क्योंकि वो कार्य कर रहा है अपना देखने का। किसको देख रहा है, शेर को। तो प्रभाव किस पर पड़ा, शेर पर। तो क्या हो गया ये, कर्म कारक, ठीक है। तो इस तरीके से ऑप्शन आ गया, ये हाईलाइट हो जाता है इस तरीके से। चलिए अगला हमारा जो है वो है क्वेश्चन कि शिक्षक ने छात्रों को पढ़ाया, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है कि जो ने है और जो को है ये क्या है। तो शिक्षक ने, सबसे पहले शिक्षक क्या हुआ, कर्ता कारक, क्योंकि वो क्रिया कर रहे हैं ने, तो ये हो गया कर्ता कारक। छात्रों को पढ़ाया, किसको पढ़ाया, किस पर प्रभाव पड़ा, तो छात्रों को पढ़ाया, तो छात्रों पर प्रभाव पड़ रहा है यानी कि कर्म कारक, ठीक है। तो इस तरीके से दो एक ही में भी, एक में वो दो भी पूछ सकता है, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, गोपाल गिलास से पानी पीता है, तो से क्या है इसमें, तो गोपाल क्या कर रहा है, गिलास से, क्रिया करने का साधन क्या है, गिलास, और विभक्ति वही से, यानी कि कर्ण कारक, ठीक है। चलिए अगला है, रोहिणी ने रानी से चित्र बनवाया। रोहिणी ने रानी से क्या बनवाया, चित्र बनवाया। तो रोहिणी ने बनवाया यानी कि रोहिणी को कर्ता कारक, क्योंकि वो कार्य कर, कर, कार्य कर रही है, है ना। रानी से क्या बनवाया, चित्र बनवाया, तो रानी क्या हुई, उसका क्रिया करने का साधन हो गई, ठीक है। तो वो क्या हुई, कर्ण कारक, क्योंकि उसने उसके द्वारा चित्र बनवाया, यानी कि उस, उसका वो साधन बन गया, ठीक है, इस तरीके से। चलिए अगला है दोस्तों, राम श्याम के लिए आम लाया। तो राम जो थे ये तो कर्ता कारक हो गया, किसके लिए, श्याम के लिए लाया, तो के लिए क्या है, संप्रदान कारक, जिसके लिए क्रिया की जाए, समझ गए। अगला है, पेड़ से पत्ता पृथ्वी पर गिरा। तो मैंने बताया था कोई चीज अलग हो गई, तो पेड़ से क्या हो गया, पत्ता अलग हो गया, तो से, से यानी कि अपादान कारक, ठीक है, समझ गए। चलिए अमर का घर अच्छा है, तो यहाँ संबंध बताया जा रहा है कि वो जो सामने वाला घर है ना वो अमर का है, और अमर का घर कैसा है, अच्छा है, तो अमर का घर अच्छा है यानी कि संबंध कारक, समझ गए। चलिए अगला है, शेर वन में रहता है, तो शेर वन में रहता है, तो क्या बता रहा है, स्थान बता रहा है कि कोई व्यक्ति कहाँ रहता है। तो शेर क्या है, वन में रहता है। तो आपसे पूछेगा बताइए शेर वन में रहता है, इसमें जो में है ये कौन सा कारक, तो अधिकरण कारक यानी कि स्थान बतला रहा है, क्या बतला रहा है, स्थान, ठीक है। चलो गए अगला है, पुस्तक मेज पर रखी है, तो पुस्तक कहाँ रखी है भाई, उसने स्थान बताया ना कहाँ रखी है पुस्तक, मेज पर रखी है, तो अधिकरण कारक, सिंपल सी बात है भाई।
तो ये आपका जो है हमारा यहाँ पर जो पूरा आपका कर कारक का जो टॉपिक था दोस्तों वो कंप्लीट हो चुका। इसकी जो पीडीएफ्स है दोस्तों वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक नीचे है। एक अपडेट और देता दोस्तों, अगर आपको किसी को भी मॉक टेस्ट परचेज करना है टेक्स्ट बुक के, इसमें आपको साढ़े छः सौ चालीस से ज़्यादा एग्जाम मिलते हैं, छप्पन हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट मिल जाते हैं केवल एक पास में। चार सौ रुपये का पास है थ्री नाइन्टी नाइन का। इसमें हमारा coupon code B one N W four seven डाल देंगे तो आपको चालीस पचास।